बहुत ही हुगला है देखो बीवी है कितने परकार की होती है सुनो RC बीवी खुझ जाके चाहिए बना लो और एक अप मेरे लिए भी बना देना धमकाने वाली बीवी कान खोल कर सुन लो या तो इस गर्ण में तुम्हारी मार आएगी या फिर मैं दिहास पसंद बीवी सब जानती हूँ तुम्हारा खांदान कैसा है भवेसे वाचक बीवी अगले साजर्मो तक मेरे जैसी बीवी नहीं मिलेगी तुमको ब्रमित बीवी तुम आदमी हो या पजावा तुआर्थी बीवी ये साड़ी मेरी मान ने मुझे पहनने के लिए दिये तुम्हारी बैन के लिए नहीं सखी बीवी मेरी कौन से सोतन से फोन पे बाते कर रहे हो अर्थ सास्तरी बीवी कौन से कुबेर का खजन जमा कर लिया जो रोज पनिर खिलो धार्मिक बीवी सुकर करो बगवान का जो मेरी जैसी बीवी मिली है कुंटा गरस्त बीवी मेरे नसीब में तुम ही लिखे थे अब आप सोच लो के आपकी बीवी कैसी है मौडन विवाहित पत्नी किचन से पती पर चिलाते हुए ये कौन सा खराब आटा उठा के लाएँ सारी रोट या जड़री है दो बाते हमेसा याद रखना एक मुस्किल में गबराना नहीं दूसरा सर्दियों में नाना नहीं आज का लेटेस्ट विचार सुनो छोरो के वे लड़किया ससुराल जाने समय क्यों रोती है तो छोरी पाचो के वे अगर तुझे कोई घर से दूर लिजाकर जड़ू पोचे कराए जूटे बर्तन साफ कराए तो तू क्या नाचेगा? रोना इच पड़ेगा विवाहित महिला और द्वारा सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला जूट इनसे पूछना पड़ेगा और विवाहित पूर्सो द्वारा सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला जूट उससे क्या पूछना? डॉक्टर केवेट छोटा सा जखा मैं चिंता की कोई बात नहीं है तो भी डॉक्टर के नजर पैसन के आईफोन एट पे पड़ी फिर भी MRI तो कराए लीजिए डॉक्टर केवेट भगवार ने इस तरी को फुर्सत से बनाया है लेकिन फुर्सत देना बूल गया रमेश से कहा पापा कल हम माला माल हो जाएंगे तो रमेश से बाप बोले ओकी कर रहे तो रमेश से बोले के कल हमारे गणीत के टीचर पैसो को रुपे में बदल ना सिखाएंगे एक गुजराती मारवाडी ने आपरो कुवा बेचियो लिखा पड़ी ओगिन पैसारों लेन देन भी होईगियो अगले दिन गुजराती मारवाडी हो मिलियो और कहयो कि मैंहे सिरफ कुवा बेचियो उन्हों पाणी कोन बेचियो अगर पाणी चाहिजे तो पाणीरी अलग कीमत देनी पड़ेला इन मारवाडी बोलियो कि मैं खुद थारों विलिन वास्त आर reaching तो और क्यों वास्त थे के कुवार में थारो पाणी है उन्हें दो दिन में लिकाना ले जा नहीं तो मारे कुवा में जी को थार पाणी पड़ियो उन्हों किरे देना पड़ जाला मारवड़ी तो मारवड़ी होए सर्दी आरी ऐसा जी एस्टी निकाल लो जी मतलब गुदड़ा, एस मतलब सॉल, टी मतलब टोपो लुगे ही रमेश्याने केवे थे ब्यावरे पेली मने कटे-कटे-क मून वास पर लेन जाओता होटल और सिनेमान आसपास तरह निजर अधिकाओता ज़दे ब्यावरे गरुबारे नी लेन जाओता तो रमेश्यों बोलियो दोस्तरी साधी में प्रवीडियो इत्तो डांस करियो कि उन्हों बाप आने पूछ लियो